टीक उमारन भारती रेल के कर्मचारी हैं और चेनने डिविजन में पॉइंस्मेन के रूप में कारे करते हैं एक दिन जब वे अपने इलाके के रेलवे ट्रैक पर काम कर रहे थे तो अचानक उनके पैरों के पास एक साप आ गया जब उनकी नजर साप की ओर गई तो उनके मन में एक स्वभाविक साट डर बैठ गया लेकिन जैसे ही रेलवे ट्रैक पर आती रेलगाडी की और देखा तो उनकी आँखों के आगे हजारों की संख्या में सफर करते ही आपनी दिखाई देने लगे उनके अंदर दिल और दिमाग की लड़ाई चल रही थी वे सोचने लगे कि साप के काटने से तो अकेले उनकी जान जाएगी लेकिन रेलगाडी में बैठे उन हसारों लोगों की जान बच जाएगी जो किसी न किसी काम से अपने घरों से निकले हैं या कहीं अपनों से मिलने जा रहे हैं उनका दिमाग कह रहा था कि थोड़ी देर के लिए यहां से हट जाओ लेकिन उनका दिल कह रहा था कि बिना डरी अपने काम को अंजाम देना ही सबसे बड़ी पूजा है आखिरकार उन्होंने अपने दिल की सुनी और श्री टी कुमारन बिना अटर अपनी ड्यूटी पर जमे रहे रेल गाड़ी के नजदीक आने की आवाद सुनकर साथ तो अपने आप भाग दिया और इधर श्री टी कुमारन हजारों यात्रियों को उनके गंतव्य तक पहुचाने में अपनी भूमिका निभा रहे थी श्री टी कुमारन तो सिर्फ एक उधारण है भारती रेल में ऐसे कई पॉइंट्समैन है जो आज बखू भी अपनी भूमिका निभा रहे है उन्होंने हजारों कर्मचारियों के लिए ट्रेरना जगाने का काम किया अपनी कार्य और जिम्मेदारियों के प्रती ऐसे ही लगंशिल कर्मचारियों की बदॉलत भारती रेलबे जानी जाती है